Hello everyone, welcome back to my channel. I am Pooja और आज हम मार्च मंथ के मंथली कंपाइलेशन में दो टॉपिक्स को कवर करने वाले हैं। पहला टॉपिक है स्पोर्ट्स एंड सेकंड है state news. State wise Jammu and Kashmir से स्टार्ट करते हुए लास्ट में तमिलनाडु केरला तक हम सारे न्यूज़ को कवर करेंगे। हर एक स्टेट की एक या दो न्यूज़ है, तो बहुत ही जल्दी इस पूरे स्टेट न्यूज़ के सेगमेंट को हम कवर कर लेंगे और फिर हम स्पोर्ट्स सेगमेंट को देखेंगे, कौन-कौन से इंपॉर्टेंट इवेंट्स मार्च मंथ में हुए थे, कौन-कौन से प्लेयर न्यूज़ में थे। क्योंकि आपको मैं बता दूं सीएचएसएल का नोटिफिकेशन आउट हो चुका है और लगभग 3000 वैकेंसी आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी। तो वो सारे स्टूडेंट जो कि ट्वेल्थ प्लस है या जिन्होंने ट्वेल्थ किया हुआ है वो सभी यहाँ पर अपीयर हो सकते हैं और आने वाले एग्जाम के लिए आपको मिनिमम 1 ईयर का current affairs रेडी करना पड़ेगा। इनमें से जो लास्ट 6 मंथ के current affairs होते हैं, फॉर एग्जांपल अगर आपका जुलाई में एग्जाम है तो जनवरी से लेकर जुलाई तक के जो current affairs हैं ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होंगे। और ऐसा नहीं है कि इसके पहले के नहीं करने, इसके पहले के भी आप, अ, करेंगे, आप देखेंगे कहाँ से करना है, तो जुलाई से जनवरी तक के भी current affairs करेंगे, लेकिन आप उनको लाइटली भी पढ़ सकते हैं, लेकिन आपको इन्हें डीप में पढ़ने की ज़रूरत पड़ेगी जनवरी से लेकर आपका जब तक जुलाई तक पेपर नहीं होता। तो ये मंथली कंपाइलेशन आपकी बहुत मदद करेंगे। अभी तो मैं मार्च का पढ़ा रही हूँ, बहुत जल्दी, अ, रिमेनिंग मतलब फरवरी मंथ का, जनवरी मंथ का और भी हम यहाँ पे current affairs या एमसीक्यू ज़रूर कवर करेंगे, जिससे आपकी तैयारी और भी अच्छी हो सके। अब हमारा जो मंथली कंपाइलेशन का, इसके पहले दो और वीडियो अपलोड हो चुके हैं, अगर आपने नहीं देखे हैं तो आप बिल्कुल उन्हें देख सकते हैं, जहां पर मैंने अपॉइंटमेंट्स कवर कर ली थी और इसके अलावा नेशनल न्यूज़ और गवर्नमेंट स्कीम जीआई टैग भी कवर हो चुके हैं। हमारा monthly current affairs जो है वो सभी एग्जाम, आप UPSC की तैयारी कर रहे हैं, SSc के डिफरेंट सेगमेंट पे बात कर रहे हैं, IB है, NDA, सीपीओ, सभी एग्जाम के लिए, Railway एग्जाम के लिए भी यूजफुल है। ओके, तो ज़्यादा से ज़्यादा लिंक को शेयर कर सकते हैं आप अपने फ्रेंड के साथ, आपके वो सारे फ्रेंड जो इन सभी एग्जाम्स की प्रिपरेशन कर रहे हैं। सो स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले पहला स्टेट है जम्मू एंड कश्मीर। ठीक है, तो हम फास्ट चलेंगे क्योंकि हमने daily current affairs में सारी कहानियां पढ़ी हुई हैं। ओके, हालांकि daily current affairs मैंने अपने चैनल पे नहीं लिया, लेकिन फिर भी यहाँ पर मैं मंथली कंपाइलेशन को मैक्सिमम पोर्शन आपको कवर करने की कोशिश करूंगी मार्च मंथ का। So Kashmir host first Formula 4 car racing event along the Dal Lake. तो कश्मीर ने पहली बार एक ट्रैक रेडी किया है डल लेक के पास में, और ये ट्रैक 1.7 किलोमीटर का है, जहां पे पहली बार फॉर्मूला 4 रेसिंग को आयोजित किया जाएगा कश्मीर में। अब फॉर्मूला 1 तो सुना है, ये फॉर्मूला 4 क्या होती है? फॉर्मूला 1 जो रेसिंग होती है उसमें जो कार होती है उनकी स्पीड बहुत ज़्यादा है, हाई होती है। तो लोअर स्पीड की जो रेसिंग है उसको फॉर्मूला 4 कहा जा रहा है और इसे आयोजित किया, करेगा कौन? कश्मीर। नेक्स्ट स्टेट आता है हिमाचल प्रदेश।
सो हिमाचल प्रदेश ने अनाउंस किया है इंदिरा गांधी प्यारी बहना सुख सम्मान निधि योजना। तो सिंपल सा पूछेगा, बताइए इंदिरा गांधी प्यारी बहना सुख सम्मान योजना किसने लॉन्च की है, निधि योजना किसने लॉन्च की है? आंसर है हिमाचल प्रदेश में। हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री कौन है? तो हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं सुखविंदर सुक्खू। उन्होंने इस इनिशिएटिव को लॉन्च किया है। इसमें 18 साल से लेकर 60 साल तक, मतलब 18 ईयर से 60 ईयर तक हिमाचल प्रदेश की जो फीमेल्स हैं उनको 1500 रुपीज मंथली प्रोवाइड किया जाएगा अंडर दिस स्कीम। तो 1500 रुपये यहाँ पे 18 साल से 60 साल की महिलाओं को दिया जाएगा और इसके लिए एनुअल बजट रखा है 800 crore rupees by the Himachal Pradesh government. अगला राज्य आता है उत्तराखंड, जिसे देवभूमि भी कहा जाता है। Uttarakhand to become third state enacting law holding rioters liable for the damages. अब आप लोग सुनते रहते हैं हमेशा कुछ दंगे होते हैं, दंगों में प्राइवेट और पब्लिक दोनों प्रॉपर्टी को नुकसान पहुंचाया जाता है, लोगों की गाड़ियां जला दी जाती हैं, तो उसके लिए रिस्पॉन्सिबल कौन? तो उत्तराखंड ने एक लॉ पास किया और ऐसा लॉ पास करने वाला एक तीसरा नंबर का राज्य है, क्योंकि उसके पहले उत्तर प्रदेश और हरियाणा ने भी ऐसा ही लॉ पास किया था कि अगर दंगा दंगे करते हो आप और दंगाई जो हैं वो रिस्पॉन्सिबल होंगे जो भी असेट का नुकसान होता है। इसलिए यहाँ पर एक ट्रिब्यूनल भी बनाया जा रहा है और उस ट्रिब्यूनल को लीड करेंगे फॉर्मर जज और यहाँ पे वो डिटरमाइन करेंगे कितना कंपनसेशन, कितना फाइन यहाँ पर ऑफेंडर पे लगाना है। ठीक है, नेक्स्ट है हरियाणा। द्वारिका एक्सप्रेस वे इनॉग्रेशन। तो recently prime minister Narendra Modi ji ने हरियाणा सेक्शन में जो द्वारिका एक्सप्रेस वे का सेगमेंट है उसको इनॉग्रेट करने का काम किया है। ठीक है, जो कि आठ लेन का, एट लेन का आपको एक्सप्रेस वे देखने को मिलेगा और इंडिया का ये पहला एक्सप्रेस वे है जो एट लेन का है, जिसमें अंडरपासेस, टनल, एलिवेटर्स और फ्लाईओवर सभी कुछ आपको देखने को मिल जाएगा। और हरियाणा में लगभग 19 किलोमीटर के स्ट्रेच को इसको इनॉग्रेट किया है। अगर आपसे पूछा जाए द्वारिका एक्सप्रेस वे की कंप्लीट लेंथ क्या है, तो आप देखेंगे टोटल लेंथ द्वारिका एक्सप्रेस वे की 29 किलोमीटर है और इन 29 किलोमीटर में से 18.9 किलोमीटर लेंथ जो है वो हरियाणा में है और इसी सेगमेंट को इनॉग्रेट किया गया है। 10 किलोमीटर लगभग दिल्ली में आपको देखने को मिल जाएगी और इस पूरे प्रोजेक्ट के टोटल कॉस्ट 9000 करोड़, 9000 करोड़ रुपीस आपको मिल जाएगी। क्लियर है, आप इसे देख पाएंगे। पहली बार इसे प्लान कब किया गया था, अनाउंस किया गया था 2007 में और 2019 में हरियाणा वाले सेक्शन का कंस्ट्रक्शन शुरू हुआ था और 2020 में दिल्ली वाले पोर्शन का कंस्ट्रक्शन शुरू किया गया था। आप यहाँ पर इसे देख पाएंगे। ठीक है, next Delhi. Amit Shah inaugurates Delhi Gramodaya Abhiyan project. तो यूनियन मिनिस्टर अमित शाह जी के द्वारा नेचुरल गैस को पाइपलाइन के जरिए हर एक घर तक पहुंचाने के लिए, स्पेशली ग्रामीण क्षेत्रों में, रूरल एरिया के घरों तक पहुंचाने के लिए यहाँ पर इस प्रोजेक्ट को लॉन्च किया गया था, जिसमें हंड्रेड करोड़, हंड्रेड किलोमीटर की बेसिकली पाइपलाइन रेडी की गई, पाइपलाइन का नेटवर्क रेडी किया गया, जिसकी टोटल कॉस्ट 20 करोड़ रुपए है। इस पाइपलाइन को तैयार किया है इंद्रप्रस्थ गैस लिमिटेड ने। तो यहाँ पर आप यही न्यूज देख पा रहे हैं कि यूनियन होम मिनिस्टर अमित शाह जी ने इनॉग्रेट किया है piped natural gas facility in 41 villages, 41 गांव में किया है अंडर द दिल्ली ग्रामोदय अभियान। दिल्ली ग्रामोदय अभियान के लिए 960 करोड़ रुपए बजट दिया गया है। इसके अलावा दिल्ली से एक और छोटी सी न्यूज है कि दिल्ली में पहली, पहला आयुर्वेदिक कैफे भी ओपन हुआ है। इंडिया का पहला आयुर्वेदिक कैफे कहाँ ओपन हुआ है? दिल्ली में। चलिए अगला राज्य है UP. So Uttar Pradesh inaugurates South Asia's largest ammunition facility in Kanpur. तो उत्तर प्रदेश के चीफ मिनिस्टर योगी आदि-, आदित्यनाथ जी ने रिसेंटली साउथ एशिया का सबसे बड़ा गोला बारूद मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी या गोला बारूद बनाने की, अ, कंपनी का उद्घाटन किया है। कहाँ पर? कानपुर में। अच्छा, इसका कंस्ट्रक्शन किसने किया है? तो इस एमिनेशन फैसिलिटी का कंस्ट्रक्शन किया है अडानी defence एंड एरोस्पेस ने किया है। ठीक है, लगभग 500 एकड़ में इसे बनाया गया है और तीन हजार करोड़, 3000 करोड़ रुपीस यहाँ पर बजट आपको देखने को मिलेगा। ठीक है, ये जो फैसिलिटी तैयार की गई है ये A K forty seven, bullet for rifle, ये सारी चीजों को तैयार करेगी और ये पूरा जो प्रमाइसिस है, कॉम्प्लेक्स है, ये रिन्यूएबल एनर्जी से तैयार होगा। मतलब इसमें जो इलेक्ट्रिसिटी की सप्लाई होगी वो रिन्यूएबल एनर्जी से होगी, क्योंकि सोलर पैनल को भी इंस्टॉल यहाँ पर किया गया है। अब यहाँ पे defence मैन्युफैक्चरिंग कॉरिडोर की बात की गई है। देखिएगा, जब पहला इन्वेस्टर समिट हुआ था 2018 में, तब प्राइम मिनिस्टर मोदी ने अनाउंस किया था कि हम दो defence मैन्युफैक्चरिंग कॉरिडोर तैयार करेंगे और उसी का पार्ट ये है जहां पर इस एमिनेशन फैसिलिटी को ओपन किया गया है कानपुर में। अभी जो defence कॉरिडोर है इसमें कई सारी फैक्ट्री और मैन्युफैक्चरिंग यूनिट को सेटअप किया जाएगा। कौन-कौन सी कंपनी इन्वॉल्व है तो आप देखेंगे ब्रह्मोस लिमिटेड लखनऊ में काम कर रही है, भारत डायनेमिक लिमिटेड आप झांसी में देखेंगे, एंकर रिसर्च लैब अलीगढ़ में और Adani defence system and technology Kanpur में। तो ये कंपनीज मिलकर पूरा defence कॉरिडोर रेडी करेंगे। This is important news. UP emerged as the first state to issue 5 crore Ayushman card. Uttar Pradesh हमारे देश का पहला ऐसा राज्य बन गया है जिसने आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना के अंतर्गत 5 करोड़ से ज्यादा लोगों को आयुष्मान कार्ड वितरित किए हैं। अब यहाँ पे बात हो गई है आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना के बारे में। तो इस स्कीम को देखेंगे आप 2018 में, 2018 में लॉन्च किया गया था और इस स्कीम के अंतर्गत पर फैमिली पर पर्सन को अप टू 5 लाख रुपीस, 5 लाख रुपए तक का मेडिकल सपोर्ट प्रोवाइड किया जाता है। ठीक है, इसके अलावा एक और अचीवमेंट किया है, पहले एक दिन में जो पेशेंट को डील किया जाता था वो 2000 थे और अब 8000 पेशेंट को पर डे एडमिट किया जा रहा है अंडर दिस स्कीम।
नेक्स्ट है यूपी पुलिस ने डिजिटल प्लेटफॉर्म त्रिनेत्र एप्लीकेशन को भी लॉन्च किया है। तो Trinetra application has been design to help in crime prevention and investigation in the state, जिससे अपराधों को रोका जा सके और जो भी केसेस हैं उनको ईजिली इन्वेस्टिगेट करके सॉल्व किया जा सके। इसलिए यहाँ पे एक एआई सॉल्यूशन कंपनी है, उन्होंने इस त्रिनेत्र एप्लीकेशन को डिजाइन किया है और ये काम करेगा यूपी गवर्नमेंट और स्पेशल टास्क फोर्स के कोलैबोरेशन से। डन। इसके अलावा सीएम योगी ने एक और स्कीम लॉन्च की है जिसका नाम है एम युवा। ठीक है, एम युवा का फुल फॉर्म पूछा जा सकता है तो देखेंगे मुख्यमंत्री युवा उद्यमी विकास अभियान, या फिर क्वेश्चन ऐसा भी तो बन सकता है कि मुख्यमंत्री युवा उद्यमी विकास अभियान योजना किस राज्य सरकार की है, तो आंसर हो जाएगा उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट की है। इसमें युवा को अप टू 5 लाख रुपीस, 5 लाख रुपए तक का इंटरेस्ट फ्री लोन प्रोवाइड किया जाएगा, जिससे वो अपने नए इनोवेशन आइडियाज को, स्टार्टअप्स को, बिजनेस को ग्रो कर सकें या ओपन कर सकें। क्लियर है, जिससे 1 लाख से ज्यादा युवाओं को उत्तर प्रदेश में फायदा होगा और इसके लिए 1000 करोड़ रुपीस का बजट रखा है इस फाइनेंशियल ईयर के लिए। नेक्स्ट राज्य आता है Rajasthan. So Rajasthan become the first state to launch water resource dashboard. तो राजस्थान हमारे देश का पहला ऐसा राज्य बन गया है जिसने state water resource information system dashboard को लॉन्च किया है। ये डैशबोर्ड पब्लिक को रियल टाइम इंफॉर्मेशन देता है कि आपके डैम्स में कितना पानी है, आपके कैनल्स में कितना पानी है, कितने दिन आप इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करने में कैपेबल है, क्या आप कैपेबल है हमारे राज्य की वाटर की सप्लाई करने के लिए। इसके अलावा अगर रेनफॉल होता है तो फ्लड की कंडीशन हो गई, या फिर रेनफॉल में कमी आई तो ड्रॉट की कंडीशन या सूखा की कंडीशन हो गई, इस सब का real information, real time information इस डैशबोर्ड में अवेलेबल होगा। तो इस तरीके का ये पहला इनिशिएटिव है इंडिया का जो कि राजस्थान ने लॉन्च किया है। अब राजस्थान में वर्ल्ड का पहला ओम शेप टेम्पल भी इनॉग्रेट किया गया है पाली राजस्थान में। ये वर्ल्ड का पहला टेम्पल है जो आइकॉनिक ओम शेप में आपको देखने को मिल जाएगा। ठीक है, ये जो पूरा टेम्पल है ये नागर स्टाइल में बना हुआ है और ये वर्ल्ड का पहला इस तरीके का टेम्पल है। इसमें आपको 12 ज्योतिर्लिंग, अ, देखने को मिल जाएंगे और 1008 आपको लिंगम या फिर आइडल्स के स्टैच्यूज वगैरह देखने को यहाँ पर मिल जाएंगे। ये जो टेम्पल है इसमें 108 रूम है और जो टेम्पल का प्रमाइसेस है उसके जो सेंटर कॉम्प्लेक्स है उसमें एक टॉम बनाया गया है, एक समाधि बनाई गई है, वो किसकी है? गुरु माधवानंद जी की। यहाँ पर ये जो पूरा मास्टरपीस है वो लगभग 250 एकड़ लैंड में फैला हुआ है और उसका फाउंडेशन एंड कंस्ट्रक्शन स्टार्ट हुआ था 1995 में, 1995 में। लगभग 25 साल लगे इस पूरे प्रमाइसेस को कंप्लीट होने में। इसके अलावा यहाँ पर मंदिर का जो टॉप बनाने के लिए जो, अ, स्टोन कह सकते हैं आप बुलाया गया है, सोर्स किया गया है, वो कहाँ से किया गया है? बंसी हिल धौलपुर से किया गया है, जो कि आपका राइन स्टोन है। ठीक है, नेक्स्ट है गुजरात।
गुजरात से न्यूज आती है खोचराव आश्रम इन साबरमती। तो जब महात्मा गांधी जी साउथ अफ्रीका से इंडिया लौटकर आए थे 1915 में, उस समय साबर साबरमती आश्रम नहीं था, वो तो बाद में बनाया गया। पहला जो आश्रम जहां पे गांधी जी ने रहना शुरू किया वो आपका था कोचराब आश्रम, लेकिन इसकी बिल्डिंग पूरी तरीके से खराब हो गई थी, इसके रीडेवलपमेंट का काम दिया गया था। तो अब जो नई रीडेवलप्ड आश्रम है उसको इनॉग्रेट किया गया है प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने, ठीक है। इसके अलावा जो साबरमती आश्रम का प्रमाइसेस है वो 120 एकड़ लैंड में फैला हुआ था, लेकिन धीरे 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 इंक्रोचमेंट होते हुए, अतिक्रमण होते हुए ये जो पूरा 120 एकड़ का एरिया था वो 5 एकड़ का बचा। तो यहाँ पर भी एक मास्टर प्लान लॉन्च किया गया है जिसके लिए 1200 करोड़ रुपए का बजट दिया है, 1200 करोड़ रुपए का बजट दिया है और इस 5 एकड़ को 55 एकड़ में कन्वर्ट किया जाएगा और इस आश्रम में जो पुरानी बिल्डिंग्स हैं उनको वापस से रिन्यू किया जाएगा। क्लियर है? नेक्स्ट, अगला राज्य है Orissa state. India's first indoor athletic centre inaugurated in Bhubaneswar. Orissa के चीफ मिनिस्टर हैं नवीन पटनायक जी, उन्होंने इंडिया का पहला इंडोर एथलेटिक सेंटर और एक्वेटिक सेंटर ओपन किया है। कहां पर? कलिंगा स्टेडियम भुवनेश्वर में। पहले हम इस इंडोर एथलेटिक सेंटर या स्टेडियम के बारे में बात कर लेते हैं। इसको बनाने में 120 करोड़ रुपीस आया है और ये अकोमोडेट कर सकता है 120 एथलीट को। 120 एथलीट को फुल टाइम कोचिंग प्रोवाइड कर सकते हैं। अब चूंकि ये इंडोर है तो ऑल वेदर में इसमें काम किया जा सकता है, ऑल वेदर में टूर्नामेंट को आयोजित किया जाता है और ये नेशनल और इंटरनेशनल इवेंट को होस्ट करने में कैपेबल है। इस पूरे, अ, कह सकते हैं कि एथलेटिक सेंटर जो बनाया गया है इंडोर स्टेडियम, इसमें एक इटालियन कंपनी है जिसका नाम है मोंडो स्पा, उन्होंने 10,000 स्क्वायर मीटर का एक ट्रैक भी रेडी किया है जो कंट्री में अपने तरीके का पहला है। इसके अलावा इस कलिंगा स्टेडियम के प्रमाइसेस में एक इंडोर एक्वेटिक सेंटर भी बनाया गया है जिसमें ओलंपिक साइज का आपको पूल देखने को मिलेगा और सिटिंग कैपेसिटी आपको 1000 की देखने को मिलेगी, जिससे यहाँ पर भी नेशनल और इंटरनेशनल इवेंट को किया जा सके। Done. Next, PM Modi inaugurates India's first under water metro service in Kolkata. अब हम बात कर रहे हैं वेस्ट बंगाल से, कोलकाता से। तो भारत की पहली अंडर वाटर मेट्रो ट्रेन की टनल जो है उसको भी रिसेंटली इनॉग्रेट किया गया है। The metro tunnel built under the Hooghly river. ये टनल कहाँ पर है? हुगली रिवर पर है और ये पार्ट है Kolkata metro east west corridor का। ये जो कोलकाता ईस्ट वेस्ट कॉरिडोर है ना, ये सोलह दशमलव छह, सिक्सटीन पॉइंट सिक्स किलोमीटर का है और इस पूरी कॉरिडोर का एक छोटा सा हिस्सा है जो हुगली रिवर पे टनल बनाई गई है। जो टनल बनाई गई है ये 520 मीटर की है जो कि 45 सेकेंड्स में रास्ते को कवर कर लेती है। क्लियर है इतनी चीजें? अभी पूरा अगर आप देखेंगे जो पूरा टनल कॉरिडोर है आप देखेंगे अंडरग्राउंड है इनमें से 16.6, ये जो पूरा मेट्रो लाइन बनाई है 16.6 किलोमीटर की मेट्रो लाइन अंडरग्राउंड आपको देखने को मिलेगी। इस प्रोजेक्ट को 2009 में शुरू किया गया था और टनलिंग का काम हुगली नदी में 2017 में शुरू किया गया था।
ठीक है। अब यहाँ पे जो स्टेशन बनाया गया है वो 32 मीटर बिलो वाटर लेवल है, first time in India, 32 metre water level के नीचे है। नेक्स्ट है नागालैंड। सो नागालैंड गवर्नमेंट ने अनवील किया है यूनिवर्सल लाइफ इंश्योरेंस प्लान और पूरी तरीके से स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा फंडेड प्रोग्राम है, जिसके लिए इन्होंने 15 करोड़ रुपए का फंड भी रखा है हमारे इस बजट में, ठीक है। नागालैंड ने, नागालैंड के चीफ मिनिस्टर नेफ्यू रियो ने बेसिकली इस प्रोग्राम को लॉन्च किया है। इसका मकसद क्या है? तो ये यूनिवर्सल लाइफ इंश्योरेंस प्लान क्या कहता है, अगर फैमिली का कोई जो प्राइमरी अर्नर है, ठीक है, वो खत्म हो जाता है, उसकी डेथ हो जाती है, अनटाइमली डेथ हो जाती है, जिसके कारण पूरी फैमिली को सफर करना पड़ जाता है, उनकी सोशल इकोनॉमिक कंडीशन खराब हो जाती है, बच्चों की हेल्थ और एजुकेशन पे इफेक्ट पड़ता है। इसीलिए ऐसा कुछ ना हो तो ऐसी फैमिलीज को भी सपोर्ट किया जा सके, इसलिए यूनिवर्सल लाइफ इंश्योरेंस प्लान को लॉन्च किया गया है। इसमें फैमिली का जो प्राइमरी अर्नर है उसको लाइफ इंश्योरेंस और एक्सीडेंट इंश्योरेंस प्रोवाइड किया जाएगा। उसके अलावा फैमिली के 3 और लोगों को दो-दो लाख रुपए तक का एक्सीडेंट इंश्योरेंस यहाँ पे कवर किया जाएगा। क्लियर। नेक्स्ट है मणिपुर। सो मणिपुर ने लॉन्च किया है intensified pulse polio immunisation programme. तो pulse polio, pulse polio immunisation programme launch किसने किया है? इम्फाल में किया है, मणिपुर ने किया है थर्ड ऑफ मार्च को। इसका मकसद क्या है? जो 5 साल से कम उम्र के बच्चे हैं उनको पोलियो की ड्रॉप पिलाना विदाउट फेल। ऐसा क्यों किया गया? क्योंकि बहुत सारे लोग म्यांमार से रिफ्यूजीज मणिपुर में एंट्री किए, अपने बच्चों के साथ एंट्री किए, स्पेशली आप देखेंगे कैमजोंग डिस्ट्रिक्ट में। तो यहाँ पे हेल्थ सिक्योरिटी को ध्यान में रखते हुए, क्योंकि पोलियो जो है वो एक वायरस से होने वाली बीमारी है और स्प्रेड भी हो सकती है, इसलिए यहाँ पर इस कैंपेन को रन किया गया। अब भारत जो है उसने 1995 में पहला डोज ओरल पोलियो वैक्सीनेशन का शुरू किया था सिक्सटीन्थ ऑफ मार्च को, इसलिए हम इसे नेशनल इम्यूनाइजेशन डे के रूप में सेलिब्रेट करते हैं। इसके अलावा वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की अगर हम बात करें तो इस, इन्होंने कहा है कि 2014 में भारत पोलियो मुक्त हो गया था। नेक्स्ट स्टेट आता है Arunachal Pradesh. So Arunachal Pradesh and NTCA partner to form STPF. Basically Arunachal Pradesh government ने एक मेमोरेंडम साइन किया है किसके साथ? नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी के साथ, और दोनों मिलके राज्य में स्थापित करेंगी पहली स्पेशल टाइगर प्रोटेक्शन फोर्स। अभी तक अरुणाचल प्रदेश में कोई भी एसटीपीएफ नहीं था। ऐसा क्यों किया गया? क्योंकि जो लास्ट टाइम टाइगर की सेंसस हुई थी उससे पता चला कि टाइगर की पॉपुलेशन अरुणाचल प्रदेश में भी है, और अरुणाचल प्रदेश में 3 ऐसे बायोडाइवर्सिटी एरिया हैं जहां पर टाइगर पॉपुलेशन है, जैसे कि Namdapha tiger reserve, Kamlang tiger reserve और पक्के टाइगर रिजर्व। तो यहाँ पर इसलिए कहा है कि स्पेशल टाइगर प्रोटेक्शन फोर्स बनाया जाएगा, जिसके कारण क्या होगा, टाइगर की देखभाल की जा सके, उनकी पॉपुलेशन को इंक्रीज किया जा सके। इस एसटीपीएफ में 336 पर्सनल होंगे और 3 यूनिट बनाई जाएंगी और हर एक टाइगर रिजर्व में एक यूनिट काम करेगी। अब इस यूनिट को बनाना, इक्विपमेंट सप्लाई, मतलब फाइनेंशियल सपोर्ट कौन करेगा, तो फाइनेंशियल सपोर्ट करेगा एनटीसीए, ठीक है। 90% फंडिंग सेंट्रल गवर्नमेंट से आएगी, 10% फंडिंग स्टेट गवर्नमेंट को करनी पड़ेगी। डन, इतनी चीजें, यही बात यहाँ पे कही गई है। सबसे ज्यादा टाइगर कहाँ है? मध्य प्रदेश में है। नेक्स्ट है अरुणाचल प्रदेश से एक और न्यूज आती है, world longest bi lane Sela tunnel.
ठीक है, इसमें दो ट्यूब है, टी वन और टी टू, इसलिए इसको बाई लेन सेला टनल कहा जा रहा है। ये वर्ल्ड की लॉन्गेस्ट बाई लेन टनल है, आप देख सकते हैं। इसको चाइना और इंडिया की बॉर्डर के पास ही तैयार किया गया है अरुणाचल प्रदेश में। और रिसेंटली इनॉग्रेट किसने किया था? प्राइम मिनिस्टर मोदी ने किया था। और ये आपकी ऑल वेदर कनेक्टिविटी, अ, टनल है जो कि ईजिली अरुणाचल प्रदेश के तवांग को आपके कामेंग रीजन से, तवांग को कामेंग रीजन से बेसिकली कनेक्ट करने का काम करती है अलोंग द चाइना। इस टनल का कंस्ट्रक्शन 2019 में शुरू किया गया था, फाउंडेशन स्टोन रखा गया था। और इसको तैयार किसने किया है? बीआरओ ने, मतलब बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन ने किया है, जिसकी टोटल कॉस्टिंग 825 करोड़ रुपीस है और जब लग-, लगभग 13,000 फीट की हाइट पे आपको ये देखने को मिलेगा। ये जो टनल तैयार की गई है ये ऑस्ट्रियन टनलिंग मेथड की मदद से इस टनल को तैयार किया गया है। इसके अलावा अरुणाचल प्रदेश के बाद मोदी जी पहुंच गए थे आसाम, और आसाम में जाके उन्होंने एक स्टैच्यू अनवील किया है जिसका नाम है स्टैच्यू ऑफ बेल्लोर। बेसिकली ये स्टैच्यू किसका है? तो ये स्टैच्यू लचित बरफूकन का है। तो प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने 125 फीट का एक ब्रॉन्ज स्टैच्यू लॉन्च किया है जो कि अहोम कमांडर लचित बरफूकन का है, in the city of Jorhat located in Assam state. Assam cabinet decide to denotify Pobitora wildlife sanctuary. Pobitora wildlife sanctuary Assam में सिचुएटेड है, गुवाहाटी से लगभग 48 किलोमीटर के डिस्टेंस पे, और इसे मिनी काजीरंगा कहा जाता है। इसे मिनी काजीरंगा इसलिए कहा जाता है क्योंकि यहाँ पर भी वन हॉर्न राइनो पाए जाते हैं, ठीक है, और इसे डी नोटिफाई करने की बात की गई है। क्यों किया गया है? क्योंकि यहाँ पे असम फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ने 1998 में इसे एक वाइल्ड लाइफ सेंचुरी बनाया था, लेकिन कहा गया कि इसमें प्रॉपरली कैबिनेट के साथ कोई कंसल्टेशन नहीं हुआ उस समय, जिसके कारण हम इसे डिनोटिफाई करने का काम करते हैं। तो Assam government has filed a petition in the Supreme Court seeking relief from the demarcating the boundary of 38.8 square kilometer sanctuary, removing encroachments and illegal activities within and declaring an ecosystem zone around it. ठीक है, इसे इकोसिस्टम जोन डिक्लेयर कर दिया जिससे इंक्रोचमेंट को भी हटाया जा सके, लेकिन अब इसे डिनोटिफाई करने की बात की जा रही है, हालांकि सुप्रीम कोर्ट ने स्टे लगाया है। ठीक है, डन। बस आपको इतना पता होना चाहिए कि पोबितोरा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कहाँ पर सिचुएटेड है और किस लिए जानी जाती है, आपका काम यहाँ पे बन जाएगा। नेक्स्ट है मध्य प्रदेश। वर्ल्ड का फर्स्ट वैदिक क्लॉक इनॉग्रेट किया गया है by the prime minister Narendra Modi at Ujjain. Ujjain. तो प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने वर्चुअली इनॉग्रेट किया है विक्रमादित्य वैदिक क्लॉक, जो कि हमारे इंडियन पंचांग पे बेस्ड है। मध्य प्रदेश में उज्जैन में, उज्जैन में जो जंतर मंतर लेबोरेटरी कॉम्प्लेक्स है वहीं पर आप देखेंगे कि वर्ल्ड की पहली वैदिक क्लॉक को लॉन्च किया गया है, जो कि इंडियन स्टैंडर्ड टाइम और ग्रीनविच मीन टाइम को दिखाती है, और इसमें 30 मुहूर्त भी आपको डिस्प्ले होंगे। लगभग 85 फीट हाई आपको ये वैदिक क्लॉक देखने को मिलेगी इन मध्य प्रदेश। नेक्स्ट है झारखंड। तो झारखंड गवर्नमेंट ने recently widow remarriage promotion scheme, मतलब विधवा पुनर्विवाह प्रोत्साहन योजना को लॉन्च किया है। इसमें जो लेडीज विडो हैं वो रीमैरिज कर सकती हैं और उसके लिए झारखंड गवर्नमेंट 2 लाख रुपए का फाइनेंशियल सपोर्ट प्रोवाइड करेगा।
नेक्स्ट आता है Maharashtra. So PM Modi dedicates RVNL Marathwada rail coach factory in the nation. तो Marathwada rail coach factory Latur Maharashtra में इसे इनॉग्रेट किया गया है, जो कि वंदे भारत ट्रेन के सेट्स को मैन्युफैक्चर करेगी। इसे रिसेंटली इनॉग्रेट किया गया है, ठीक है। अभी जो कोच फैक्ट्री है, इसको, इसका प्रोजेक्ट किसे दिया गया था? तो गवर्नमेंट ओन्ड कंपनी है जिसका नाम है रेल विकास निगम लिमिटेड। अभी जो रेल विकास निगम लिमिटेड है ये भी एक जॉइंट वेंचर है रशिया की एक कंपनी जिसका नाम है टीएमएच कंपनी और इंडियन गवर्नमेंट, ऑब्वियस सी बात है, दोनों मिलके यहाँ पे सप्लाई करेंगी, प्रोड्यूस करेंगी एक सौ बीस, वन ट्वेंटी वंदे भारत ट्रेन को, ठीक है। डन इतनी चीजें। अब वंदे भारत ट्रेन के बारे में बात करते हैं तो इसकी डिलीवरी कब तक होगी? 2025 में पहला ट्रायल होगा और उसके बाद ट्रेन की डिलीवरी 2026 से 2030 के बीच में होगी। हमारे देश में जो पहली बार वंदे भारत ट्रेन शुरू हुई थी वो आप देखेंगे दिल्ली से वाराणसी के रूट पे स्टार्ट हुई थी 2019 में, और इसे तैयार कहाँ पे किया गया था तो आप देख पाएंगे इसे पहली बार इंटीग्रल कोच फैक्ट्री चेन्नई में रेडी किया गया था। पहले इसका नाम टी एटीन या ट्रेन 18 था, बाद में इसका नाम वंदे भारत कर दिया गया। अगर गवर्नमेंट का डेटा देखते हैं, मिनिस्ट्री ऑफ Railway का डेटा देखते हैं तो 2024, 31 जनवरी 2024 तक हमारे देश में 82 वंदे भारत ट्रेन ऑपरेट हो रही हैं। नेक्स्ट महाराष्ट्र से ही न्यूज है। Maharashtra become first state to buy land in the Kashmir. जब तक आर्टिकल 370 था कश्मीर में तो किसी भी बाहरी राज्य को परमिशन नहीं थी कि वह कश्मीर वैली में जमीन को प्रक्योर कर सकता है, खरीद सकता है। लेकिन 370 हटने के बाद महाराष्ट्र राज्य पहला ऐसा स्टेट बन गया है जिसने जम्मू एंड कश्मीर में जमीन खरीदी है, ठीक है। तो Maharashtra is set to become the first Indian state to buy land in the union territory Jammu and Kashmir. अब यहाँ पे क्या करेगा ये? कंस्ट्रक्ट करेगा एक tourist facility for the state people जिसका नाम है महाराष्ट्र भवन। और इस तरीके का पहला ये प्रोजेक्ट है जिसके लिए 2.5 एकड़ की जमीन को खरीदा गया है, जिसकी टोटल कॉस्ट कितनी है? 8.16 करोड़ रुपीस है। क्लियर है? इसके अलावा महाराष्ट्र कैबिनेट ने अहमदनगर का नाम भी चेंज करके अहिल्याबाई होलकर के नाम पे अहिल्यानगर कर दिया गया है। नेक्स्ट राज्य आता है Telangana state and Telangana government ने लॉन्च की है वन टाइम स्कीम। अब ये वन टाइम स्कीम क्या है? तो जितनी भी अर्बन लोकल बॉडीज आती हैं इंक्लूडिंग हैदराबाद की जो म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन है, सभी के लिए ये वन टाइम स्कीम लॉन्च की गई है। एक्चुअली होता क्या है, बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जो प्रॉपर्टी टैक्स सही समय पे नहीं देते, जिसके कारण ड्यू बहुत ज़्यादा हो जाता है, जिससे लॉसेस भी काफ़ी ज़्यादा होते हैं। तो लोगों को प्रॉपर्टी टैक्स में रिलीफ देने के लिए और जल्दी से जल्दी सेटलमेंट करने के लिए बेसिकली वन टाइम स्कीम को लॉन्च किया गया है। इसमें बोला गया है कि ऐसे, ऐसे लोग जिन्होंने प्रॉपर्टी टैक्स 22-23 तक सारा का सारा प्रॉपर्टी टैक्स दे दिया है, भर दिया, मतलब प्रिंसिपल अमाउंट को भर दिया है, तो आपकी जो इंटरेस्ट है उसको हम 90% वेव ऑफ करते हैं, ठीक है। ये बात यहाँ पर कही गई है। डन।
नेक्स्ट है Telangana government announce launch of Indiramma housing scheme. तो तेलंगाना के चीफ मिनिस्टर हैं ए रेवंत रेड्डी, उन्होंने 11 मार्च को इंदिरम्मा हाउसिंग स्कीम को भी अनाउंस किया था। इसका मकसद क्या है, जो इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन है, डिसएडवांटेजेस सेक्शन है, उनको घर प्रोवाइड करना। तेलंगाना स्टेट की हर एक कॉन्स्टिट्यूंसी में 3500 घरों का निर्माण किया जाएगा। इसके लिए दो क्राइटेरिया है। पहला, अगर कोई पर्सन है जिसके पास अपनी जमीन है तो उनको 5 लाख रुपए दिए जाएंगे, आप अपना घर बना लो। या ऐसे भी कोई पर्सन हो सकते हैं जिनके पास जमीन ना हो तो उनको जमीन भी दी जाएगी और 5 लाख रुपए भी दिए जाएंगे कि आप अपना घर बना लीजिए। ठीक है, नेक्स्ट, नेक्स्ट है Karnataka. So Karnataka government sign MOU with World Economic Forum for AI centre. तो कर्नाटका गवर्नमेंट ने रिसेंटली वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के साथ एक एग्रीमेंट साइन किया है और दोनों मिलकर एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सेंटर सेटअप कर रहे हैं कर्नाटका में। ये वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम का पहला ऐसा प्रोजेक्ट है इंडिया में कि वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम एक एआई सेंटर बना रहा है किसी इंडियन स्टेट में, वो भी कहाँ पे, कर्नाटका में। ठीक है, इतनी चीजें, जिससे क्या होगा, टेक्नोलॉजी एडवांसमेंट आएगा, डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन हमारे देश में हो पाएगा। नेक्स्ट है Bengaluru to get India's first driverless metro train. तो Bengaluru metro rail corporation limited ने रिसेंटली पहला सेट जिसमें 6 ट्रेन कोचेज हैं, ये ड्राइवरलेस मेट्रो लाइन की शुरुआत की है जिसका नाम है येलो लाइन, और लगभग 18.8 किलोमीटर की ये ट्रेन रूट होगा जो कि ड्राइवरलेस होगा। और यहाँ पर advance communication based train control system का इस्तेमाल किया गया है जिससे एक्यूरेट और कंट्रोल मैनर में इंफॉर्मेशन को ट्रांसमिट किया जा सके। अब ये ड्राइवरलेस मेट्रो कोचेस तैयार किसने किए हैं, तो it is manufactured by Chinese firm. एक चाइनीज फर्म है जिसका नाम है C R R C Nanjing Fujian corporation limited ने पार्टनरशिप की है इंडियन कंपनी तीर्थघर रेल सिस्टम के साथ और इस इनिशिएटिव को लॉन्च किया था। नेक्स्ट है केरला। सो केरला ने लॉन्च किया है इंडिया का पहला government backed OTT platform C space. तो यहाँ पर देखेंगे केरला के जो मुख्यमंत्री हैं सी, अ, सीएम कौन है, पिनराई विजयन, उन्होंने एक ओटीटी प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है जिसका नाम है सी स्पेस, जहां पर बेसिकली केरला के जो आर्टिस्ट हैं उनको प्रमोट करने के लिए, मलयालम भाषा को प्रमोट करने के लिए, उसके आर्टवर्क को प्रमोट करने के लिए इसे लॉन्च किया गया है। इसमें आपको जो award winning picture, short movie, documentary वो सब कुछ दिखाई जाएंगी और इसमें जो भी आर्टिस्ट अपनी शॉर्ट फिल्म को दिखाते हैं तो उनको पर व्यू के हिसाब से पेमेंट भी दिया जाएगा। जितना पेमेंट रिसीव होता है उसका 50% मैन्युफैक्चरर को दिया जाएगा। और इसे मैनेज कौन करेगा, तो इसे मैनेज करेगा Kerala state film development corporation. Clear है? अब यहाँ पे मैंने पीडीएफ की बात नहीं की, मैं एक, एक मिनट दीजिए, मैं पीडीएफ की बात कर लेती हूँ। ये जो मंथली कंपाइलेशन हमने स्टेट का देख रहे हैं और इसके बाद स्पोर्ट्स को डिस्कस करेंगे, ये मंथली कंपाइलेशन आपको मिल जाएगा पीडीएफ फॉर्मेट में मेरे टेलीग्राम पे। और टेलीग्राम के लिए आप Pooja Jain C A two forty seven को सर्च कीजिएगा, आप मेरे टेलीग्राम तक पहुंच पाएंगे। डिस्क्रिप्शन में भी लिंक मिल जाएगा, तो वहां से आप इजीली इस पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं और बार बार रिवाइज कर सकते हैं। ओके है, और प्लीज़ अगर वीडियो पसंद आता है, यूजफुल लगता है तो अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना नहीं भूलेंगे एंड लाइक बटन पे भी क्लिक करना नहीं भूलेंगे। वीडियो में आपको तीन क्वेश्चंस मिलेंगे। कितने क्वेश्चन हैं? तीन क्वेश्चन है और इन तीनों क्वेश्चंस के आंसर आप हमें देंगे कमेंट सेक्शन में और रिप्लाई हमेशा की तरह मैं कर दूंगी, ठीक है, टेंशन मत लेना। चलिए, Kerala welcomes Irish its first generative AI teacher. तो केरला ने एक नया आ, कह सकते हैं एक एआई टीचर तैयार किया है जो कि तीन लैंग्वेज में, तीन अलग अलग भाषाओं में डिफिकल्ट क्वेश्चन के आंसर कर सकता है स्टूडेंट को, जिसका नाम है आयरिश। एक ह्यूमनॉइड टीचर रोबोट है। इसे डेवलप किसने किया है? KTCT higher secondary school Thiruvananthapuram में इसे डेवलप किया गया है। डन। नेक्स्ट है India's first museum dedicated to the cooperatives is coming up in Kozhikode. तो कोझिकोड केरला में इंडिया का पहला कोऑपरेटिव जो मूवमेंट हुए थे हमारे देश में, जो कोऑपरेटिव सोसाइटी का फॉर्मेशन हुआ था, उनके इतिहास को शोकेस करने के लिए इस म्यूजियम को रेडी किया जा रहा है। मैं आपको बता दूं, हमारे देश में कई सारे कोऑपरेटिव मूवमेंट हुए हैं और हमारे देश में महाराष्ट्र में अगर बात करो तो सबसे ज्यादा कोऑपरेटिव सोसाइटीज आपको देखने को मिल जाएंगी। इसके लिए 150 करोड़ रुपीस का प्रोजेक्ट लॉन्च किया गया है। ये पूरे वर्ल्ड में सेकेंड है, इंडिया में तो पहला है ही और पूरे वर्ल्ड में ये सेकेंड है, क्योंकि एकमात्र इस तरीके का म्यूजियम आपको देखने को मिलेगा यूके में, जिसे 1844 में सेटअप किया गया था। नेक्स्ट है Kerala tops chart of highest passport penetration among women in the country. तो केरला एक ऐसा राज्य है जब ऑब्वियसली बात है जहाँ पे लिटरेसी रेट सबसे ज्यादा है, साक्षरता दर सबसे ज्यादा है। इसके अलावा अगर हम पासपोर्ट की बात करते हैं तो पासपोर्ट के मामले में भी जिसने सबसे ज्यादा पासपोर्ट बांट के रखे हैं, चाहे वो मेल हो या फीमेल हो, वो भी केरला है। अगर हम फीमेल कैटेगरी में बात करते हैं तो सबसे ज्यादा केरला राज्य की ही महिलाएं हैं जिनके पास पासपोर्ट है। वहीं अगर हम मेल कैटेगरी की बात करते हैं तो मेल कैटेगरी में आता है उत्तर प्रदेश। तो तीन कैटेगरी हो गई, एक overall category which is Kerala, female category Kerala और मेल कैटेगरी में उत्तर प्रदेश है, जहां के लोगों के पास सबसे ज्यादा पासपोर्ट आपको देखने को मिल जाएगा। यही डेटा यहाँ पर मेंशन लिखा हुआ है। ये survey basically youth student migration from Kerala ने कंक्लूड किया था 2023 में। आप इस डेटा को यहाँ पर भी देख सकते हैं, ठीक है। मेल कैटेगरी में उत्तर प्रदेश है एंड फीमेल कैटेगरी में केरला है और ओवरऑल तो केरला है ही। नेक्स्ट है पीएम श्री। आप लोग ने पीएम श्री स्कीम के बारे में सुना होगा, PM school for rising India scheme है और इसे गवर्नमेंट ने लॉन्च किया था सेवन्थ ऑफ सितंबर 2020 में और 2022 में, 2022 में। और ये स्कीम 2022 से लेकर 26-27 तक के लिए है। और इस पूरे स्कूल को रन करने के लिए, तैयार करने के लिए सेंट्रल गवर्नमेंट ने टोटल जो बजट रखा था वो 27,360 करोड़ रुपीस है और इसमें स्टेट गवर्नमेंट और सेंट्रल गवर्नमेंट दोनों का शेयर है एंड सेंट्रल गवर्नमेंट का शेयर लगभग 18,000 करोड़ रुपए का है। अभी न्यूज में क्यों है? क्योंकि तमिलनाडु ने ज्वाइन किया है PM Shri scheme for the central government. तो रिसेंटली तमिलनाडु गवर्नमेंट ने हमारे देश में मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के साथ एक एग्रीमेंट साइन किया है और कहा है कि हम भी पीएम श्री स्कूल को इम्प्लीमेंट करेंगे अपने राज्य में।
ठीक है, नेक्स्ट है India's first indigenous fast breeder test reactor. तो इंडिया का पहला भारत में पूरी तरीके से निर्मित फास्ट ब्रीडर जो हमारा रिएक्टर है उसके सेकेंड स्टेज को फाइनली फुलफिल किया कर, किया गया है, कंप्लीट किया गया है। और ये जो पूरा प्रोजेक्ट है वो तीन फेज में रन होगा। और जब हम ऐसा कर लेंगे, जब कमर्शियली हम ऑपरेशन शुरू कर देंगे, तो हम सेकेंड नंबर की कंट्री होंगे आफ्टर रशिया। ठीक है, पाएंगे कि पीएम मोदी ने रिसेंटली जो कोर लोड होता है फेज टू में उसको यहाँ पे अटेंड किया था जाके, कहाँ पे, कलपक्कम तमिलनाडु में। और इंडिया का पहला इंडिजीनियस प्रोटोटाइप है फास्ट ब्रीडर रिएक्टर का। ठीक है, अब इस प्रोग्राम को लॉन्च कौन कर रहा है या कौन इसे देख रहा है, तो इसके लिए 2003 में जाना पड़ेगा। गवर्नमेंट ने 2003 में भाविनी मतलब भविनी मतलब भारतीय नाभिकीय विद्युत निगम लिमिटेड का फॉर्मेशन किया था, जो कि हमारे फास्ट ब्रीडर रिएक्टर के प्रोटोटाइप को रेडी करने, उनको तैयार करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी लेता है। जब अगर हम इसको कर पाएंगे तो सेकेंड नंबर की कंट्री बन जाएंगे आफ्टर रशिया। क्लियर है इतनी चीजें। अब इसमें हमने कौन सा फ्यूल इस्तेमाल किया है ये भी इंपॉर्टेंट है। तो आप देखेंगे uranium plutonium mixed oxide fuel इस्तेमाल किया है और लिक्विड सोडियम का इस्तेमाल किया है शीतलक की भांति या कूलेंट की तरह। इसकी कैपेसिटी कितनी है, तो 500 मेगावाट इलेक्ट्रिक इसकी कैपेसिटी आपको देखने को मिल जाएगी। डन। तो यहाँ पे कुछ क्वेश्चन है, फिर हम स्पोर्ट कैटेगरी पे डिस्कशन करेंगे। पहला क्वेश्चन है वो कौन सा राज्य है जहां पर इसरो के सेकेंड स्पेस पोर्ट का फाउंडेशन स्टोन रखा गया? क्योंकि आपको मैंने बताया है कि एकमात्र हमारा अभी तक स्पेस पोर्ट था श्रीहरिकोटा, सतीश धवन स्पेस पोर्ट। अब हमारा सेकेंड स्पेस पोर्ट भी रेडी होने वाला है, कहां पर, किस राज्य में, केरला, उड़ीसा, कर्नाटका या तमिलनाडु? ये पहला क्वेश्चन है। और एक छोटा सा यहाँ पर आप देख सकते हैं ये आपके जो सैटेलाइट्स हैं उससे रिलेटेड एक छोटे से यहाँ पे इंफॉर्मेशन स्टैटिक, ये भी पीडीएफ में इंक्लूड कर दिया है, आप इसे पढ़ सकते हैं। सेकेंड क्वेश्चन जो है वो है सबरूम लैंड पोर्ट। लैंड पोर्ट को लैंड पोर्ट अथॉरिटी इसे मैनेज करती है, ठीक है। ये इंटीग्रेटेड चेक पोस्ट के पास जनरली लैंड पोर्ट बनाए जाते हैं। तो सबरूम लैंड पोर्ट कहाँ पर लोकेटेड है? चार राज्यों के नाम है, त्रिपुरा, मणिपुर, नागालैंड या मिजोरम। जो भी सही आंसर है आप कमेंट में देंगे। तो दोनों प्रश्नों का आंसर आप कमेंट में दे सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा एक छोटी सी इंफॉर्मेशन और है यहाँ पर, जो रिसेंट में फेस्टिवल या फेयर हुए हैं उनके बारे में इंफॉर्मेशन आपको यहाँ मिल जाएगी। जैसे कि गंगा सागर मेला हमें पता है कि वेस्ट बंगाल में होता है, तो एक छोटी सी लिस्ट है, आप इसे भी पढ़ सकते हैं। चलिए अब बात करेंगे नेक्स्ट स्पोर्ट्स सेगमेंट में। लगभग टेन मिनट लगेगा, स्पोर्ट्स सेगमेंट खत्म हो जाएंगे, छोटा सा ही है। और उसके बाद एक और क्वेश्चन है, टोटल थ्री तीन क्वेश्चन है जिनके आंसर आप हमें कमेंट सेक्शन में देंगे। चलिए, Fourth edition of Khelo India winter games concluded. तो चौथा एडिशन खेलो इंडिया विंटर गेम का जम्मू कश्मीर और लद्दाख में हुआ था ज्वाइंटली, जिसका मैस्कट क्या था? स्नो लेपर्ड, शीन ई शी, शान इसका बेसिकली मैस्कट था। आर्मी की टीम ने टॉप किया था और आर्मी ने मेडल टैली में टेन गोल्ड, पांच सिल्वर और छह ब्रॉन्ज मेडल जीते। सेकंड नंबर पे कर्नाटका था। खेलो इंडिया मिशन की शुरुआत 2018 में हमारे देश में की गई थी।
नेक्स्ट है pro kabaddi season 10 winning team. तो यहाँ पे जो प्रो कबड्डी की बात कर रहे हैं हम, तो प्रो कबड्डी का जो फाइनल मैच हुआ था वो पुनेरी पल्टन और हरियाणा स्टीलर के बीच में हुआ था। तो पुनेरी पल्टन ने अपना पहला प्रो कबड्डी टाइटल जीत लिया है और हरियाणा स्टीलर को यहाँ पर डिफीट किया है। ठीक है, अगले पर्सन यहाँ पर आप देख पाएंगे सात्विक साईराज और चिराग शेट्टी है, जिन्होंने फ्रेंच ओपन बैडमिंटन टाइटल अपने नाम किया है। बहुत इंपॉर्टेंट पर्सन है हमारे लिए। ठीक है, तो इनका नाम आपको याद रखना है। सात्विक साईराज, वन सेकेंड, सात्विक साईराज और चिराग शेट्टी फ्रेंच ओपन टाइटल जीता है। अब बात करते हैं यहाँ पर हम मेन सिंगल के बारे में। तो मेन सिंगल का टाइटल वाई क्यू शी ने जीता है, जो कि चाइना से है। ठीक है, अगर हम वीमेन सिंगल के बारे में बात करते हैं तो वीमेन सिंगल का टाइटल एन शे यंग ने जीता है और एन शे यंग आपको साउथ कोरिया की देखने को मिलेंगी। ये सारी इंफॉर्मेशन आपको मिल जाएगी आपके पीडीएफ में। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। संतोष ट्रॉफी, आप सभी को पता है फुटबॉल से एसोसिएटेड है, 1941 में स्टार्ट हुई थी और संतोष ट्रॉफी की सबसे सक्सेसफुल टीम अभी तक की है वेस्ट बंगाल की टीम। इसका 77 एडिशन रिसेंटली कंक्लूड हुआ था और सर्विसेज की टीम ने हराया है गोवा को और सर्विसेज की टीम ने यहाँ पर सेवंथ टाइम संतोष ट्रॉफी को लिफ्ट किया है। ठीक है, इतनी चीजें। और प्लेयर ऑफ द मैच कौन रहे हैं? सैयद बिन अब्दुल कादिर यहाँ पर प्लेयर ऑफ द मैच देखे गए हैं। नेक्स्ट है डब्ल्यूपीएल, मतलब वीमेन प्रीमियर लीग। अब यहाँ का जो फाइनल हुआ था वो अरुण जेटली, जेटली स्टेडियम न्यू दिल्ली में हुआ था। फाइनल मैच खेला गया था रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर और दिल्ली कैपिटल के बीच में। तो रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर ने दिल्ली कैपिटल को हराकर वीमेन प्रीमियर लीग का टाइटल अपने नाम किया है। अब यहाँ पे कुछ प्लेयर हैं जो इंपॉर्टेंट है हमारे लिए, जैसे कि player of the match. Player of the match कौन रही है? सोफी मोलिनिक्स रही हैं। Emerging player of the tournament Shreyanka Patil है। Most valuable player of the tournament Deepti Sharma है। अब इसके बाद ये दो नाम बहुत इंपॉर्टेंट है। ऑरेंज कप उसे दिया जाता है, ऑरेंज कैप उसे दिया जाता है जो सबसे ज्यादा रन बनाता है, और किसने बनाया? एलिसी पेरी ने 347 रन बनाए हैं। नेक्स्ट आता है पर्पल कैप, उसे दिया जाता है जो सबसे ज्यादा विकेट लेते हैं। विकेट किसने लिया? श्रेयांका पाटिल ने लिया, 13 विकेट। तो ये दो नाम आपको याद रखने विशेष तौर पे। एक लिस्ट भी है, वही सारी इंफॉर्मेशन लिस्ट के फॉर्म में भी है, आप इन्हें भी पढ़ सकते हैं। नेक्स्ट रणजी ट्रॉफी। तो रणजी ट्रॉफी आपको पता है क्रिकेट से एसोसिएटेड है। मुंबई के वानखेड़े स्टेडियम में फाइनल मैच खेला गया था और मुंबई यहाँ पर रणजी ट्रॉफी को जीत गया है। ठीक है, मुंबई यहाँ पे रणजी ट्रॉफी को जीत गया है। डन इतनी चीजें। इसके अलावा आप यहाँ पे याद रख सकते हैं कि मुंबई की टीम, मुंबई जो कैप्टन है रणजी ट्रॉफी के, वो कौन है? अजिंक्य रहाणे आपको देखने को मिल जाएंगे। नेक्स्ट है ये formula one champion Max Verstappen, इन्होंने recently Bahrain grand prix title अपने नाम किया है। तो बहरीन ग्रैंड प्रिक्स किसने जीता है? मैक्स वर्स्टेपन ने जीता है। अगले नाम इंपॉर्टेंट है, ये है कार्लोस अल्कराज और ये है ईगा स्वेतेक, दोनों ही प्रोफेशनल टेनिस प्लेयर हैं। ठीक है, इन दोनों ने Indian Wells tennis master title जीता है। तो मेंस कैटेगरी में कार्लोस अल्कराज ने जीता है, विमेंस कैटेगरी में ईगा स्वेतेक ने ये टाइटल जीता है। अच्छा, Carlos Alcaraz Russian tennis player है, को इन्होंने हराया है। रशियन टेनिस प्लेयर नाम है डैनियल मेडवेडेव, उनको यहाँ पर इन्होंने डिफीट किया है। ठीक है, डन। नेक्स्ट है पंकज आडवाणी, ये स्नूकर एंड बिलियार्ड से एसोसिएटेड है। इन्हें बिलियार्ड्स हॉल ऑफ फेम में शामिल किया गया है, तो इसलिए आपको इनका नाम पता होना चाहिए। Hall of fame world billiard museum में, और वर्ल्ड बिलियार्ड म्यूजियम कहाँ पर है तो आप देखेंगे चाइना में मिल जाएगा। अगर हम इनके बारे में बात करते हैं पंकज आडवाणी, तो इन्होंने मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड जीता था 2006 में, अर्जुन अवार्ड 2004 में, पद्मश्री 2009 और पद्म भूषण इन 2018। अब अगले पर्सन भी इंपॉर्टेंट है, इनका नाम है शरत कमल। और शरत कमल के बारे में मैं बता दूं, ये भी टेनिस प्लेयर हैं और इन्हें फ्लैग बियरर अपॉइंट किया गया है, ध्वजवाहक चुना गया है अपकमिंग पेरिस ओलंपिक के लिए। तो पेरिस ओलंपिक्स में इंडिया की तरफ से फ्लैग बियरर कौन होंगे, तो आंसर हो जाएगा शरत कमल होंगे, जो कि टेनिस प्लेयर हैं और एज अ नाइनटीन्थ पर्सन होंगे, उन्नीसवें व्यक्ति होंगे जो कि ध्वजवाहक होंगे ओलंपिक्स में। इसके अलावा लास्ट ईयर की बात करते हैं तो लास्ट ईयर जो फ्लैग बियरर थी टोक्यो ओलंपिक्स में वो मन, मनप्रीत सिंह और मैरी कॉम थी, लेकिन इस बार मैरी कॉम को चीफ दे मिशन अपॉइंट किया गया है, तो Mary Kom chief de mission है। नेक्स्ट है जी साथियान, जो कि टेबल टेनिस प्लेयर है अगेन, और जी साथियान ने W T T feeder Beirut table tennis जीत लिया है। बेरुत टेबल टेनिस टूर्नामेंट कहाँ हुआ था? लेबनान में हुआ था, और वर्ल्ड नंबर 103 है जी साथियान, जिन्होंने सीरीज को जीता है। ठीक है, इतनी सी बातें, ये तो हो गया मेन सिंगल। अब वीमेन सिंगल किसने जीता है? तो वीमेन सिंगल का टाइटल जिया लियान नी ने जीता है, जो कि लग्जमबर्ग की टेनिस प्लेयर है। कौन है ये? विराट कोहली है। ठीक है, ये पहले इंडियन बन गए हैं जिन्होंने 12,000 रन बनाए हैं इन टी ट्वेंटी मैच। ठीक है, 12,000 रन टी ट्वेंटी मैचेस में बनाने वाले पहले इंडियन क्रिकेटर। इंडियन बात हो रही है, कौन है? विराट कोहली। लेकिन हम वर्ल्ड की बात नहीं कर रहे हैं, पूरा अगर हम देखेंगे तो आप देखेंगे सबसे ज्यादा रन किसने बनाए हैं, तो वेस्ट इंडीज के ओपनर क्रिस गेल के नाम ये रिकॉर्ड है, 14,500 रन इन्होंने टी ट्वेंटी में बनाए हुए हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट पर्सन है, इनका नाम क्या है? सुनील छेत्री, और ये फुटबॉलर हैं, आप देख पा रहे हैं इंडिया के नंबर 1 फुटबॉलर और वर्ल्ड में थर्ड हाईएस्ट गोल स्कोरर है। इनके आगे दो ही प्लेयर आते हैं, एक रोनाल्डो आता है और दूसरा मेसी आते हैं। तो ये थर्ड नंबर पे है जिन्होंने अभी तक 93 स्कोर किए हैं और ये न्यूज में थे। न्यूज में क्यों थे? क्योंकि इन्होंने अपना वन फिफ्टीथ इंटरनेशनल मैच खेला था। ठीक है, अब इनके अवार्ड्स देख लेते हैं। तो सुनील छेत्री को अर्जुन अवार्ड मिला है 2011 में, पद्मश्री 2019 में और मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड इन्हें फुटबॉल में दिया गया है 2021, 2021 में। क्लियर। अब फीफा वर्ल्ड कप का जो 2022 का मतलब लास्ट एडिशन हुआ था वो आप देखेंगे कतर में हुआ था, जिसमें अर्जेंटीना जीता था। और अपकमिंग 2026 का 2026 का जो फीफा वर्ल्ड कप होगा वो यूएसए, कनाडा और मैक्सिको में होगा। ठीक है, नेक्स्ट है, रिसेंटली एशियन क्रिकेट काउंसिल ने जो ninth women Asia cup T twenty होने वाला है उसकी डेट अनाउंस कर दी है। और जो नाइन्थ नंबर का वीमेन एशिया कप होगा वो आप श्रीलंका में देखेंगे, 19 से लेकर ट्वेंटी ऑफ जुलाई के बीच में होगा। सबसे सक्सेसफुल टीम यहाँ पर इंडियन टीम है। इंडियन टीम अभी तक देखोगे आप तो 2004 जब से शुरुआत हुई थी तब से अभी तक सेवन टाइम्स इस टाइटल को लिफ्ट कर चुकी है। आठ बार खेला गया है और सात बार टीम ने, भारतीय टीम ने इसे जीता है। करंट चैंपियन भी इंडियन टीम आपको देखने को मिल जाएगी। अगर हम बात करते हैं एशियन क्रिकेट काउंसिल के बारे में तो इसका फॉर्मेशन आप देखेंगे 1983 में हुआ था न्यू दिल्ली में। ठीक है, नेक्स्ट, ये तो एशियन क्रिकेट काउंसिल के बारे में इंफॉर्मेशन है, आप इसे पढ़ सकते हैं। नेक्स्ट है हॉकी हरियाणा। हॉकी हरियाणा ने 14 सीनियर वीमेंस नेशनल चैंपियनशिप जीता है। हॉकी हरियाणा और हॉकी महाराष्ट्र के बीच में फाइनल खेला गया था। कहां पर खेला गया था? Major Dhyanchand hockey stadium Pune Maharashtra में। ठीक है, और ये फोर्टीन्थ एडिशन था। और किसने ट्रॉफी लिफ्ट की है? हॉकी हरियाणा ने ये ट्रॉफी को जीता है और ये हॉकी हरियाणा का थर्ड नंबर का टाइटल है। ठीक है, अब हॉकी के बारे में बात करते हैं तो पहला एडिशन कब हुआ था? तो पहला एडिशन 2011 में हुआ था और सबसे सक्सेसफुल टीम जो है वो इंडियन Railway टीम आपको देखने को मिल जाएगी। अगले पर्सन के बारे में बात करते हैं, इनका नाम है एलेक्स दी मिनियोर। ठीक है, और इन्होंने कैस्पर रूट को हराया है और मैक्सिको ओपन टाइटल अपने नाम किया है। तो मैक्सिको ओपन टाइटल किसने जीता है? एलेक्स दी मिनोर ने जीता है। ठीक है, और ये ऑस्ट्रेलिया के प्रोफेशनल टेनिस प्लेयर है। ये नाम बहुत इंपॉर्टेंट है, मुझे लगता है ये पेपर में पूछा जा सकता है, टाइगर वुड का नाम। तो Tiger Woods awarded USGA golf most prestigious award. तो यूनाइटेड स्टेट गोल्फ एसोसिएशन का जो सबसे बड़ा अवार्ड है Bob Jones award, Bob Jones award वो किसे दिया गया है? टाइगर वुड्स को दिया है। और टाइगर वुड्स गोल्फर हैं और ये world goal golf hall of the fame में भी शामिल किए गए थे 2022 में। ठीक है, चलिए नेक्स्ट पर्सन है बी साई प्रणीत। और आप देख पा रहे हैं कि ये बैडमिंटन खेलते हैं, लेकिन इन्होंने रिटायरमेंट ले लिया है इंटरनेशनल बैडमिंटन से। तो आपको इनका स्पोर्ट पता होना चाहिए कि किस स्पोर्ट से एसोसिएटेड है। अंत में दो और व्यक्तियों के बारे में, ये मैक्स वर्स्टैपन है जिन्होंने सऊदी अरेबिया ग्रैंड प्रिक्स का टाइटल जीता है। इसके अलावा ये केन्या के एथलीट है जिनका नाम है बेंसन क्रिप्टियो और इन्होंने टोक्यो मैराथन जीती है। टोक्यो मैराथन इन्होंने two hour two minute and sixteen second में कंप्लीट की थी। डन। तो ये थे हमारे पूरे स्पोर्ट्स सेगमेंट। और अंत में स्पोर्ट कैटेगरी से एक क्वेश्चन है कि नील वैगनर, इन्होंने भी रिटायरमेंट अनाउंस किया है इंटरनेशनल क्रिकेट से, कि किस देश के खिलाड़ी हैं? इंग्लैंड, न्यूजीलैंड, ऑस्ट्रेलिया या साउथ अफ्रीका। तो ये तीन प्रश्न मैंने आपसे पूछे, इन तीनों क्वेश्चंस के आंसर आप हमें कमेंट सेक्शन में देंगे। बाकी सारी बातें हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। नेक्स्ट वीडियो में अगला कंपाइलेशन हम लेकर आएंगे मार्च मंथ का। तब तक अपना ध्यान रखेंगे और जाते जाते लिंक को शेयर करके जाएंगे और चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे अगर पहली बार आ रहे हैं। So take care and bye bye.